हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो बच्चों, आज हम करेंगे हिंदी की कविता जिसका नाम है हिम्मत करने वालों की हार नहीं होती। और इस कविता को लिखा है डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन जी ने। सबसे पहले हम इस कविता का सार देखेंगे, उसके बाद हम इसकी एक्सरसाइज जो इसका अभ्यास है उसको पूरा करेंगे। कविता का सार है डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन द्वारा रचित इस कविता में कवि ने इस बात पर विशेष बल दिया है कि जो व्यक्ति अपने जीवन में हिम्मत नहीं हारता तथा सदा परिश्रम करता रहता है, परिश्रम मीन्स मेहनत, हार्ड वर्क, उसे जीवन में कभी भी पराजय का सामना नहीं करना पड़ता। पराजय मीन्स हार। अपनी इस बात को स्पष्ट करने के लिए कवि ने नदी में डूबती नौका का, दीवार पर चढ़ती नन्ही चींटी का तथा सागर में गोताखोरों के साहस के उदाहरण भी दिए हैं। कवि के विचार में असफलता को एक चुनौती के रूप में लेना चाहिए और संघर्ष करते हुए उसे सफलता में बदलने की शक्ति अपने में पैदा करनी चाहिए। वास्तव में, वास्तव मीन असल में, सच में, जीते हुए व्यक्ति की जय जयकार होती है। तो ये था कविता का सार। अब हम करेंगे कविता के सरलार्थ। कविता की पंक्तियाँ हैं, हिम्मत करने वालों की हार नहीं होती, लहरों से डरकर नैया पार नहीं होती। मीन्स कि जो हिम्मत करते हैं उनकी कभी भी हार नहीं होती है, और जो लहरों से डर जाते हैं, जो समुद्र की लहरें देखकर पहले ही डर जाते हैं, वो कभी भी अपनी नैया को पार नहीं लगा सकते। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है। तो बच्चों, आपने भी देखा होगा, छोटी सी चींटी, उसके मुंह में कुछ ना कुछ रहता है, जैसे कोई दाना है, वो लेकर चलती जाती है, दीवार पर चढ़ने की कोशिश करती है, सौ बार गिरती है, लेकिन फिर भी वो चढ़ने का प्रयास करती रहती है। मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना ना अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। तो इन पंक्तियों में कहा है कि अगर हमारे मन में विश्वास है कि हम ये काम कर सकते हैं तो हमें बार-बार कोशिश करनी चाहिए। जैसे चींटी बार-बार गिरती है और फिर से उसी दीवार पर चढ़ती है और एक दिन और एक टाइम ऐसा आता है कि वो अपनी मंजिल तक पहुंच जाती है। उसी तरह जो मेहनत करता है उसकी मेहनत कभी बेकार नहीं होती और जो कोशिश करते हैं उनकी कभी हार नहीं होती। इसका प्रसंग है, प्रस्तुत पदांश हमारी हिंदी की पाठ्यपुस्तक आओ हिंदी सीखे भाग आठ में संकलित डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन द्वारा रचित कविता हिम्मत करने वालों की हार नहीं होती में से लिया गया है। इस कवि, इसमें कवि ने चींटी का उदाहरण देते हुए समझाया है कि हिम्मत करने वालों को सफलता अवश्य मिलती है। अवश्य मीन्स ज़रूर मिलती है। तो इसका इसका सरलार्थ है, कवि कहता है कि जो व्यक्ति जीवन में लगातार मेहनत करना नहीं छोड़ता, उसे कभी भी हार का मुख नहीं देखना पड़ता। हिम्मत करने वाले व्यक्ति की कभी हार नहीं होती। दरिया की लहरों में डगमगा रही किश्ती डूब ही जाती है, यदि नाविक हिम्मत करके उसे डूबने से बचा नहीं लेता। यदि नाविक ही डर जाए तो नौका का क्या होगा। इसी प्रकार एक छोटी सी चींटी अपने मुंह में अन्न का दाना लेकर जब दीवारों पर चढ़ने का प्रयास करती है तो वह कई बार फिसल कर नीचे गिर जाती है, पर चींटी के मन में दृढ़ विश्वास होता है। अंत वह पुनः हिम्मत करके ऊपर चढ़ने का प्रयत्न करती है। इस प्रकार उस चींटी की प्रयत्न पूर्वक की गई हिम्मत व्यर्थ नहीं जाती और वह अपने लक्ष्य को प्राप्त कर ही लेती है। इसलिए कवि का कहना है कि प्रयत्न करने वालों, प्रयत्न मीन्स कोशिश करने वालों की कभी भी पराजय या हार का मुंह नहीं देखना पड़ता। नेक्स्ट है, डुबकियां सिंधु में गोताखोर लगाता है। सिंधु क्या है? एक सागर का नाम है, ठीक है। जा जाकर खाली हाथ लौट आता है, मिलते ना सहज मोती पानी में। सहज मीन्स आसानी से। बढ़ता दूना उत्साह इसी हैरानी में। मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं रह होती, हिम्मत करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो इस पंक्तियों का प्रसंग लिखेंगे। प्रस्तुत पदांश हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक आओ हिंदी सीखे आठ में संकलित डॉक्टर हरीश हरिवंश राय बच्चन द्वारा रचित कविता हिम्मत करने वालों की हार नहीं होती में से लिया गया है। इसमें कवि ने गोताखोरों का उदाहरण देते हुए समझाया है कि हिम्मत करने वालों की सफलता अवश्य मिलती है। जैसे इसका सरलार्थ आएगा, कवि कहता है कि ऐसा देखने में आता है कि कई गोताखोर मोती पाने के लिए समुद्र के गहरे पानी में डुबकियां लगाते रहते हैं। उन्हें बार बार खाली हाथ लौटना पड़ता है, क्योंकि समुद्र में पानी से, पानी में से मोती को ढूंढ पाना इतना आसान नहीं होता। परंतु हिम्मती गोताखोर घबराते नहीं हैं और दुगने उत्साह से गोता लगाने की तत्पर हो जाते हैं।
तो इसमें आश्चर्य की कोई बात नहीं। आश्चर्य मीन्स हैरानी की कोई बात नहीं। वास्तव में मीन्स असल में हर बार उनकी मुट्ठी खाली नहीं रह सकती। एक दिन वह अवश्य ही मोती से भर जाती है। सच है कि हिम्मत करने वालों की कभी भी निराशा नहीं मिलती, उनकी कभी हार नहीं होती। जैसे आप कोई भी सब्जेक्ट जो आपको डिफ़िकल्ट लगता है, आप उसको अगर बार बार पढ़ोगे तो वो आपको ज़रूर समझ में आएगा, उसकी थ्योरी आपको समझ में आएगी, ठीक है। नेक्स्ट है, असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो। क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक ना सफल हो नींद चैन से त्यागो तुम, संघर्ष करो मैदान छोड़ मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, हिम्मत करने वालों की कभी हार नहीं होती। इसका प्रसंग है, प्रस्तुत पद्यांश हमारी हिंदी की पाठ्यपुस्तक आओ हिंदी सीखे आठ में संकलित डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन द्वारा रचित कविता हिम्मत करने वालों की हार नहीं होती में से लिया गया है। इसमें कवि ने कहा है कि हमें अपने असफलता के कारण को ढूंढकर उसे दूर करना चाहिए और मेहनत करके सफलता को प्राप्त करना चाहिए। तो सरलार्थ आएंगे, कवि कहता है कि असफलता को एक चुनौती के रूप में मानो। अंत हिम्मत करने वाले साहसी व्यक्ति को इस चुनौती को स्वीकार करके मैदान में डट जाना चाहिए और उसे इस बात की भी समीक्षा करनी चाहिए कि उसके पहले प्रयास में क्या कमी रह गई। समीक्षा मीन्स उसको निरीक्षण करना चाहिए, उसको देखना चाहिए कि जो उसने पहली बार कोशिश की थी उसमें कहाँ कमी रह गई है, जिसके कारण उसे पराजय या असफलता का मुंह देखना पड़ गया। सारी स्थिति को समझकर उसे अपने प्रयास में सुधार लाने की चेष्टा करनी चाहिए और साथ ही ये प्रण करना चाहिए कि जब तक वह चैन की नींद नहीं लेगा तब तक कि सफल ना हो जाए, क्योंकि बिना हिम्मत किए और संघर्ष किए कभी भी किसी की जीत नहीं होती और ना ही किसी की जय जयकार होती है। वास्तव में हिम्मत करने वालों की करने वालों को ही सफलता मिलती है और उन्हें कभी भी पराजय या हार का मुंह नहीं देखना पड़ता। तो बच्चों, इस कविता में हमें क्या बताया है कि हमें बार बार कोशिश करनी चाहिए। जो भी हम काम कर रहे हैं अगर उसमें हमें असफलता मिल रही है तो कोशिश करने पर एक दिन अवश्य आएगा कि हम उस काम में सफल हो जाएंगे। जैसे एग्जाम्पल है चींटियों का दिया हुआ है ना, कि जैसे चींटी बार बार दीवार पर चढ़ती है तो एक टाइम ऐसा आता है कि तो वो दीवार पर चढ़ ही जाती है, ठीक है। जैसे जो गोताखोर हैं वो समुद्र में डुबकी लगाते हैं ताकि वो मोती प्राप्त कर सकें, और हर बार वो खाली हाथ नहीं लौटते हैं, कोई ना कोई दिन ऐसा ज़रूर आता है जब उनकी मुट्ठी जो है वो मोतियों के साथ भरी हो। नेक्स्ट है, इन प्रश्नों के उत्तर एक या दो वाक्यों में लिखें। सबसे पहले क्वेश्चन आएगा, कवि के अनुसार किन लोगों की हार नहीं होती? उत्तर लिखेंगे, कवि के अनुसार जो लोग अपने जीवन में हिम्मत नहीं हारते, सदा परिश्रम करते हैं, उन लोगों की हार कभी नहीं होती। सेकंड क्वेश्चन है, नन्ही चींटी की क्या विशेषता है? तो उत्तर लिखेंगे, नन्ही चींटी की यही विशेषता होती है कि वह खाने वाले दानों को लेकर दीवारों पर चढ़ते समय बार बार गिरने पर भी हार नहीं मानती और ऊपर चढ़ने का प्रयास करती रहती है। नेक्स्ट है, गोताखोर सिंधु में डुबकियाँ क्यों लगाता है? तो क्यों लगाता है? मोती ढूँढने को लिए ना। तो हम लिखेंगे, गोताखोर सिंधु में डुबकियाँ पानी में से मोती निकालने के लिए लगाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिम्मत करने वालों को असफलता को किस रूप में स्वीकार करना चाहिए? तो उत्तर है, हिम्मत करने वालों को असफलता को चुनौती के रूप में स्वीकार करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, इन प्रश्नों के उत्तर चार या पाँच चार या पाँच वाक्यों में लिखें। सबसे पहले क्वेश्चन क्या है? चढ़कर गिरना, गिरकर चढ़ना ना अखराता है, ये पंक्ति कवि ने किसके लिए कही है और क्यों? तो किसके लिए कही है? ये कही है नन्ही चींटी के लिए। तो क्यों कही है? क्योंकि वो बार बार गिर के भी प्रयास करती है कि वो दीवार पर चढ़ ही जाए। तो इसको हम लिखेंगे, ये पंक्ति एक नन्ही सी चींटी के लगातार प्रयास को पेश करती है। चींटी अपने मुंह में अन्न का दाना लेकर जब दीवार के ऊपर चढ़ने का प्रयास करती है तो बार बार गिरती भी है, परंतु वह इससे निराश नहीं होती और दीवार पर चढ़कर गिरना और फिर चढ़ने की चेष्टा करती रहती है। अंत लगातार प्रयास के कारण उसे सफलता मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, गोताखोर को सागर से मोती निकालने के लिए क्या क्या करना पड़ता है? तो क्या क्या करते हैं वो? बार बार डुबकियाँ लगाते हैं जब तक कि उनको मोती मिल नहीं जाते। तो इसको लिखेंगे, गोताखोर को सागर से मोती निकालने के लिए उसके गहरे पानी में बार बार डुबकियाँ लगानी पड़ती हैं, पर फिर भी मोती हाथ नहीं लगता। थक जाने पर भी वह बड़े उत्साह से कई उपकरणों के साथ समुद्र में कूद पड़ता है और अंत लगातार परिश्रम करने से उसे सफलता मिल ही जाती है, अर्थात उसे मोती प्राप्त हो जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन काव्य पंक्तियों की प्रसंग व्याख्या करें। कौन सी है पंक्ति? सफलता एक चुनौती, मत भागो तुम। तो इसकी व्याख्या आएगी। कवि कहता है कि असफलता से घबराना नहीं चाहिए, अपितु इसे एक चुनौती के रूप में स्वीकार करना चाहिए। चुनौती मीन्स एक चैलेंज के रूप में अपनी जो असफलता है उसको देखना चाहिए कि ये मेरे लिए एक चैलेंज है, मीन्स चुनौती है। इस बात की समीक्षा करनी चाहिए कि उसके पहले के प्रयत्नों में क्या कमी रह गई कि उसे असफल होना पड़ रहा पड़ रहा है। अपने प्रयास में सुधार करते उसे तब तक चैन की नींद नहीं लेनी चाहिए जब तक कि वह सफल ना हो जाए। उसे पुनर्संघर्ष करना चाहिए और मैदान छोड़कर कहीं भी नहीं भागना चाहिए। मीन्स कि अगर हम बार बार असफल हो रहे हैं, हमें देखना चाहिए कि हमारी जो कमी है वो कहाँ पे रह रही है। फिर हमें अपनी कमी के ऊपर काम करना चाहिए, उसमें सुधार लाना चाहिए और तब तक करना चाहिए जब तक कि हम सफल नहीं हो जाते। नेक्स्ट है पर्यायवाची शब्द। पहला है लहर, तो इसका क्या आएगा? तरंग, वीची, उर्मी। नेक्स्ट है नैया मीन्स नौका, नाव, तरनी। नेक्स्ट कोशिश, इसका आएगा प्रयत्न, चेष्टा और प्रयास। नेक्स्ट है सिंधु, ये एक सागर है, इसको बोलेंगे सागर, समुद्र, जल्द। नेक्स्ट है उत्साह, हिम्मत, साहस, हौसला। नेक्स्ट है हाथ, इसका आएगा हस्त, कर, प्रण। संघर्ष मीन्स जूझना, लड़ना, स्पर्धा। नेक्स्ट है हिम्मत, इसका आएगा साहस, उत्साह और हौसला। नेक्स्ट है विपरीत अर्थों वाले शब्द, ठीक है। नन्ही, इसका आएगा बड़ी, विपरीत मीन्स ऑपोजिट। मेहनत, आलस, विश्वास, अविश्वास, हार, जीत, सफल, विफल, साहस, कायरता।
नेक्स्ट, संज्ञा शब्द चुनकर सही का निशान लगाएँ। तो संज्ञा की डेफिनेशन क्या है? जैसे किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो हमें ढूंढना है जी संज्ञा शब्द कौन से हैं। डरकर जो है वो संज्ञा नहीं है, इसमें आएगा दाना, मोती दोनों ही संज्ञा है। नेक्स्ट, चींटी, ये भी संज्ञा है, जब और देखो संज्ञा नहीं है। नेक्स्ट आएगा चढ़ना, ये भी संज्ञा नहीं है। हाथ और असफलता भी संज्ञा है, जो असफलता है वो भाववाचक संज्ञा है। नेक्स्ट आएगा सिंधु, साहस, तुम, तो तुम संज्ञा नहीं है। सिंधु सागर का नाम है, ये भी संज्ञा है। साहस भाववाचक संज्ञा है, ठीक है। अब नेक्स्ट है
अब दयाई सिंह उपाध्याय हरिऔध की इस भाव से मिलती जुलती कविता कर्मवीर की इन पंक्तियों को पढ़ें। तो जो कविताओं की जो पंक्तियाँ हैं वो कर्मवीर कविता की हैं, जिसे पढ़ते हैं। देखकर बाधा विविध बहु विघ्न घबराते नहीं, रह भरोसे बाग के दुख भोग पछताते नहीं। काम कितना ही कठिन हो किंतु उकाते नहीं, भीड़ में चंचल बने जो वीर दिखलाते नहीं। हो गए एक आन में उनके बुरे दिन भी भले, सब जगह सब काल में वे ही मिले फूले फले। तो ये जो कविता की पंक्तियाँ हैं ये भी हमें यही बताती हैं कि हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए और किसी भी बाधा को पार करते हुए अपने लक्ष्य को प्राप्त करना चाहिए। ठीक है, तो नेक्स्ट आएगा रामधारी दिन रामधारी सिंह दिनकर की निम्नलिखित पंक्तियों से भी प्रेरणा लें। कौन सी पंक्तियां हैं वो? जो लोग पाँव भीगने के खौफ से बचते रहते हैं, समुंदर में डूब जाने का खतरा उन्हीं के लिए है। लहरों में तैरने का जिन्हें अभ्यास है वह मोती लेकर बाहर आएंगे। ठीक है, नेक्स्ट है राजा ब्रूस की कहानी अपने अध्यापक से सुनो। बच्चे बच्चों अध्यापक की मदद से रामधारी सिंह दिनकर का जो लिखा हिम्मत और ज़िंदगी प्रेरक निबंध जरूर पढ़ें। नेक्स्ट है लिखित अभिव्यक्त। मान लीजिए आपने किसी प्रतियोगिता में भाग लिया है परंतु आप विजयी नहीं हो पाए, ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे? तो बच्चों जी आपको खुद ही करना पड़ेगा, क्योंकि जो आपका अनुभव है और जो आप इसको खुद लिख सकते हो। नेक्स्ट है बॉक्स में दिए गए शब्दों में से उपयुक्त शब्द चुनकर सीढ़ी में लिखें जिनसे आप सफलता के शिखर तक पहुंच सकें। तो सफलता पाने के लिए हमें इन शब्दों को सही आकार से मीन्स की इनको लिखना होगा। जैसे सबसे पहले क्या आएगा? इच्छा, कि मन में इच्छा होगी कि हमने क्या करना है। दूसरा आएगा विश्वास, तीसरा आएगा हिम्मत, चौथा उत्साह, पांचवा कोशिश, फिर आएगी मेहनत, अभ्यास और सफलता। मीन्स कि मन में इच्छा होगी, अगर हमारे मन में विश्वास होगा, हम किसी भी कार्य को करने के लिए हिम्मत से, उत्साह से बार बार कोशिश करेंगे और मेहनत करते हुए, बार बार अभ्यास करते हुए सफलता को प्राप्त कर लेंगे। तो ये था हमारी कविता। ठीक है, आशा करती हूँ कि आपको ये कविता अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।